गुण युक्त और प्रवाहमयी है। अनेक आख्यानों के द्वारा लोक को शिक्षा देने के लिए और लोक को प्रगति के पथ पर चलने के लिए इस, इन ब्राह्मण ग्रंथों में व्यवस्था दी गई है। जिस प्रकार जिस प्रकार ऐतरेय ब्राह्मण के अंतर्गत यह शुनःशेप नाम का उपाख्यान है, इसी प्रकार अनेक पुरुरवा उर्वशी इत्यादि भी उपाख्यान, मन और वाणी के भी उपाख्यान देखने को मिलते हैं।
Please play पेज इलेवन
ब्राह्मण ग्रंथों की एक सबसे बड़ी आध्यात्मिक विशेषता है वह यह कि यज्ञ 24 आवर्स पूरी दुनिया में, पूरे ब्रह्मांड में निरंतर चल रहे हैं। जैसे सूर्य, चंद्रमा, पवन देवता, ये सभी यज्ञ ही कर रहे हैं। वसंत हवि है, शरद ऋतु है, ये सभी के ईंधन है। इस प्रकार पूरे ब्रह्मांड में निरंतर यज्ञ चल रहा है और यत पिंडे तत् ब्रह्मांडे के अनुसार मनुष्य के शरीर में भी वह यज्ञ चल रहा है, जैसे श्वास के रूप में, सूर्य नेत्र के रूप में, चंद्रमा मन के रूप में। इस पिंड में, व्यष्टि में जो यज्ञ चल रहा है और प्रकृति में जो यज्ञ चल रहा है, दोनों का सामंजस्य करके धर्म का पालन करना, मोक्ष की प्राप्ति करना करना कराना ही ब्राह्मण ग्रंथों का परम लक्ष्य है।
please fourteen page fourteen.
जि, जिस प्रकार जिस प्रकार ऐतरेय ब्राह्मण के संदर्भ में मैंने बताया, इसी प्रकार संस्कृत साहित्य में, वैदिक वांग्मय में पंद्रह सुलभ ब्राह्मण ग्रंथ हैं और प्रत्येक वेद के ब्राह्मण ग्रंथ हैं। जैसे ऋग्वेद के कौशितक और कौशितक ब्राह्मण या शांखायन ब्राह्मण और ऐतरेय ब्राह्मण हैं। उसी प्रकार यजुर्वेद में तैत्तिरीय ब्राह्मण, शतपथ ब्राह्मण, जिनकी कण्व शाखा और माध्यंदिन शाखा प्राप्त है, कृष्ण यजुर्वेद की का ब्राह्मण प्राप्त है, सामवेद के कुल नौ ब्राह्मण प्राप्त हैं, जिनमें तांड्य ब्राह्मण, षड्विंश ब्राह्मण, जैमिनीय ब्राह्मण, उपनिषद ब्राह्मण, तवलकार ब्राह्मण और गोपथ ब्राह्मण अथर्ववेद का ब्राह्मण है।
जी प्रोफेसर द्विवेदी साहब, आपने जो बात बताई, मुझे लगता है कि विश्वामित्र का जो सतपुत्रों से अधिक होना, ये वर्तमान समय में हम विद्यार्थियों को यह भी बताना चाहते हैं कि जनसंख्या पर भी बहुत नियंत्रण इसका प्रभाव देखा गया है।
तो बिल्कुल बहुत अच्छी बात आपने कही, क्योंकि जनसंख्या का बढ़ना देश के उपभोग्य सामग्री को अपू अपूरणीय क्षति पहुंचाने जैसा है, क्योंकि निश्चित भूमि, निश्चित संसाधनों के बीच जनसंख्या यदि बढ़ती चली जाएगी तो असंतोष तो होना स्वाभाविक है। संभव है कि विश्वामित्र के जो सौ पुत्र थे वे शुनःशेप को पोष्य पुत्र के रूप में स्वीकार कर, करने के कारण संभवतः यह उन्होंने विचार किया हो कि हमारी संपत्ति तो सीमित है, और सुनासेप भी एक ज्येष्ठ पुत्र के रूप में आ गया तो हमारे संपत्ति के विभाजन में भी समस्या उपस्थित हो सकती है। इसलिए अधिक पुत्रों का होना बहुत अधिक दुख का सूचक है। आज जो जनसंख्या देश में बढ़ती जा रही है, वह अपने जनसंख्या जो देश में बढ़ती जा रही है, वह अपने देश के विकास के लिए घातक है, क्योंकि अधिक पुत्रों को शिक्षा, संस्कार आदि दे पाना कम पुत्रों की अपेक्षा बहुत कठिन होता है। आख्यान, आख्यानों के साथ साथ ब्राह्मण ग्रंथों में अन्य प्रकार के भी वर्णन देखने को मिलते हैं। शतपथ ब्राह्मण एक ऐसा ब्राह्मण ग्रंथ है जो यजुर्वेद का ग्रंथ है, शुक्ल यजुर्वेद का ग्रंथ है। शुक्ल यजुर्वेद के माध्यम शाखा का जो ब्राह्मण ग्रंथ है वह है शतपथ ब्राह्मण। शतपथ ब्राह्मण में सौ अध्याय हैं। उन सौ अध्याय सात हजार छः सौ चौबीस कंडिकाएँ, चार सौ सैंतीस अध्याय हैं तथा चौदह कांड प्राप्त होते हैं। किंतु काण्व शाखा का जो शतपथ ब्राह्मण है उनमें एक सौ चार अध्याय, सत्रह कांड, छः हजार आठ सौ चार चार कंडिकाएँ पाई जाती हैं और चार सौ पैंतीस अध्याय पाए जाते हैं। किंतु सौ संख्या को सम्मान में ध्यान में रखते हुए उन्हें शतपथ ब्राह्मण के नाम से जाना जाता है। शतपथ ब्राह्मण चूंकि अन्य ब्राह्मण ग्रंथों की अपेक्षा बहुत विशालकाय ग्रंथ है, इस कारण उसमें ब्राह्मण ग्रंथों के प्रतिपाद्य जो भी विषय हैं उन विषयों का बहुत ही व्यवस्थित, सविस्तार और सुबोध गम्य दृष्टि से विवेचन किया गया है।
बहुत सुंदर बात प्रोफेसर द्विवेदी साहब, आपने शतपथ ब्राह्मण के विषय में जो बताई बात, हमारे कभी कभी विद्यार्थी कुछ शंका भी करने लगते हैं कि दो ब्राह्मण हैं, एक में 104 अध्याय हैं और एक में 100 अध्याय हैं। कई बार ऐसे प्रश्न उठे हैं जो हम किस ब्राह्मण को मूल रूप में स्वीकार करें वर्तमान समय में, जिससे हमारी सब प्रकार की समस्याओं का समाधान हो जाए। इस विषय
काण्व शाखा और माध्यन्दिन शाखा के जो दोनों ब्राह्मण ग्रंथ हैं, दोनों में प्रायः एक ही प्रकार के विषय का विवेचन किया गया है। दोनों में अंतर सिर्फ इतना है कि जो काण्व शाखा का ब्राह्मण शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ है उनमें दर्श पूर्णमास इष्टि का वर्णन द्वितीय भाग में प्राप्त होता है, जबकि माध्यंदिन शाखा के ब्राह्मण ग्रंथ में प्रथम अध्याय में ही दर्शपूर्ण इष्टि का वर्णन प्राप्त होता है। अतः दोनों ही ब्राह्मण ग्रंथ आदरणीय हैं और दोनों में ही विषय प्रतिपादन एक ही है, दोनों की शैली और शब्दावली में केवल भेद है।
जी, आपने बहुत अच्छी बात की। इन सभी चीज़ों को देख कर के 1855 में प्रोफेसर वेबर ने इस विषय में बहुत अच्छा प्रतिपादन किया, उनका भाष्य मिला, जो चौखम्बा वाराणसी से 1964 में प्रकाशित हुआ, वो देखने लायक है। हमारे विद्यार्थियों से यह भी कह सकता हूँ कि हमारे प्रोफेसर द्विवेदी जी ने जो बताया, इसकी यदि विस्तृत टीका देखनी हो तो 1940 में वेंकटेश्वर प्रेस मुंबई से सायण भाष्य सहित हरिस्वामी की टीका उपलब्ध हुई, उसको देख सकते हैं।
और डॉक्टर मुरारी जी ने जिस तथ्य को उपस्थापित किया, विद्यार्थी मित्रों, आप चाहें तो भारतीय विद्वानों में इन ब्राह्मण ग्रंथों के भाष्यकार सायण, उव्वट, महीधर जैसे विद्वान भी हैं और अभी शीघ्र ही स्वर्गीय श्री आनंद कुमार स्वामी का भी भाष्य प्राप्त है, जिन भाष्यों को देखकर हम इन ब्राह्मण ग्रंथों में प्रतिपाद्य विषय का व्यवस्थित अवबोध कर सकते हैं।
अच्छा। डॉक्टर साहब, आपने बहुत अच्छी बात की। इन्हीं सब चीज़ों से प्रभावित होकर के प्रोफेसर मैकडोनल्ड ने वे आर्यन ब्राह्मण ग्रंथों को ईसा पूर्व 500 से 800 वर्ष, प्रोफेसर विंटरनेट्स ने 5000 वर्ष, शंकर बालकृष्ण दीक्षित ने 3000 वर्ष, पंडित सातवलेकर ने 5000 वर्ष पूर्व माना होगा। प्रोफेसर वेबर बहुत ही प्रभावित हुए थे। उन्होंने सन 1705 से 1707 के बीच में जो बर्लिन से पब्लिश्ड हुई थी, उस विषय में अपना मंतव्य इसी कारण दिया होगा। जी।
निश्चित रूप से।
शतपथ ब्राह्मण का वर्ण विषय तो बहुत बड़ा है। इसमें कुछ अध्यायों में, जैसा कि आपने बताया कि चौदह कांड प्रमुख हैं, इन कांडों में क्या क्या विशेषताएँ हैं, इस विषय में आप कुछ कह सकते हैं?
शतपथ ब्राह्मण के जो भी कांड हैं, उनमें सबसे पहले तो जो माध्यंदिन शाखा, जैसा कि मैंने बताया कि माध्यंदिन शाखा के ब्राह्मण ग्रंथ में दर्शपूर्ण इष्टि का वर्णन है। दर्श प्रत्येक महीने के अमावस्या के दूसरे दिन प्रतिपदा तिथि में जो यज्ञ संपन्न होता है उसको दर्श कहते हैं, और पूर्णिमा के दूसरे दिन प्रतिपदा को जो यज्ञ संपन्न होता है उसको पूर्णमास कहते हैं, जिसका ज्योतिष की दृष्टि से भी अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान है। द्वितीय तथ्य यह है कि सोम याग का वर्णन प्राप्त होता है। सोम अग्नि सोम आत्मकम जगत। अग्नि और सोम का संबंध स्त्री और पुरुष के संबंध से परवर्ती विद्या, विद्वानों ने व्याख्यायित किया है। इसे ही ब्राह्मण ग्रंथों में रई और प्राण कहते हैं, जिन्हें तंत्र में प्रकाश और विमर्श, शिव और शक्ति के नाम से भी जाना जाता है। आप सभी जानते हैं कि द्वारका में सोम, सोमनाथ जैसा स्थान है, जहाँ सोम चंद्र देवता जहाँ के राजा रहे और सोम याग भी यहाँ हुआ था। अश्वमेध आदि यज्ञों का भी विधान है। अश्वमेध यज्ञ इतना महत्वपूर्ण इस देश में रहा है कि महाराजा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम ने भी अश्वमेध किया था और अश्व काशी में तो अश्वमेध नाम का एक अलग गंगा का घाट ही है, जहाँ स्नान करके दुनिया का प्रत्येक व्यक्ति अपने जीवन को धन्य बनाता है। इसके अतिरिक्त सर्वमेध आदि यज्ञों का भी विधान है। इन ब्राह्मण ग्रंथों के कांडों में अग्निहोत्र, अग्निचयन, हविर्धान, दक्षिणा, दक्षिण, दक्षिणेष्टि इत्यादि नाम के यज्ञों को संपन्न किया जाता है। मित्रों, विद्यार्थियों, मैं यह तथ्य आपको बताना चाहता हूँ कि आप स्लाइड में देख सकते हैं कि जिस अश्वमेध, पुरुषमेध, पितृमेध, सर्वमेध यज्ञ के संदर्भ में मैंने त्रयोदश कांड में संकेत किया, इसके अलावा प्रवर्ग्य कर्म, धर्म विधि आदि का भी या पशुबंध का प्रायश्चित इत्यादि का भी विधान किया जाता है। ब्रह्मचारियों का क्या कर्तव्य है, क्या कर्तव्य नहीं है, क्या करणीय है, क्या अकरणीय है, इन सभी तथ्यों का निरूपण चौदह कांडों के अंतर्गत जो यजुर्वेद के माध्यंदिन शाखा के शतपथ ब्राह्मण नामक ग्रंथ में किया गया है।
થઈ ગયો ટાઈમ પ્રમાણે। जी, विद्यार्थियों से मैं यह ज़रूर कहना चाहूँगा, हमारी सीडी के 21वें पेज पर 21 पेज पर ये पशुबंध और सारी ये चीज़ें जो अभी हमारे प्रोफेसर द्विवेदी साहब ने बताई, ये देख सकते हैं। द्विवेदी साहब, एक चीज़ मैं आपसे यह पूछना चाहता हूँ कि आजकल बहुत पूरे हिंदुस्तान में, हमारे गुजरात में भी हम देख रहे हैं कि बलि विधान कई जगह आता है, पशुबंध कई जगह ये बताया गया, इसमें भी बड़ी चर्चाएँ विद्वान लोग करते हैं, विद्यार्थी भी पूछते हैं, इस विषय में आपका क्या मत है?
देखिए, जो पशुबंध और पशु मेध की बात है, मेध शब्द के शब्दकोशों में अनेक अर्थ दिए हुए हैं। मेध शब्द का अर्थ आलभन तो कभी भी नहीं रहा है, बलिदान कभी नहीं रहा है। किसी की हिंसा करना हमारे वैदिक ऋषियों को कभी भी स्वीकार नहीं था, क्योंकि वे तो मंत्र दृष्टा ऋषि थे और ब्राह्मणों की शब्द राशि के दृष्टा को आचार्य कहा जा, कहा गया है। ये कभी भी इस भावना के नहीं रहे कि पशुओं का या मनुष्य का या किसी भी प्राणी का बलिदान किया जाए। अभी जिस शुनःशेप उपाख्यान की चर्चा की गई, उसमें येन केन केनापि प्रकारेण उस शुनःशेप की बलि नहीं होने दी गई। बलि का निषेध अंत में उन्हीं देवताओं के द्वारा कर दिया गया जिनके लिए उसे समर्पित करने की बात हुई थी। आ,
जी, आपने बड़ी अच्छी चर्चा की। शतपथ ब्राह्मण में कुछ महिलाओं के लिए, क्योंकि आजकल जो हमारी कई योजनाएँ भारत सरकार की, गुजरात सरकार की ऐसी चल रही है कि महिलाओं को अधिक महत्व दिया जाए, क्या शतपथ ब्राह्मण में कोई ऐसी चर्चा है, ऐसा कोई विधान है कि जिसमें महिलाओं को ज़्यादा महत्व दिया गया है, उनको पूजित भाव दिया गया है इस विषय में?
नारी को भारतीय परंपरा में सृष्टि के आदि से ही अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त रहा है और आज भी है, क्योंकि योसा वही पत्नी ही दक्षिणा भी यज्ञ की पत्नी है और जो पत्नी के बिना कोई यज्ञ का अधिकारी नहीं हो सकता। यज्ञ का अधिकारी वही हो सकता है जो सपत्नीक भाव से यज्ञ करे, क्योंकि ऐसा न करने पर अर्धांग भाव ही रह जाता है। पत्नी उस यज्ञ की, की अर्धांगिनी है। इसीलिए भगवान राम ने भी सीता के वनवास की स्थिति में स्वर्ण की सीता बनाकर अश्वमेध यज्ञ किया था। शतपथ ब्राह्मण में एक उपाख्यान सुकन्या च्यवन का आता है। शर्यात नाम का मनुवंशी राजा, जिसके कुमारों के द्वारा महर्षि च्यवन के साथ कोई अपराध हो गया था, जिसके कारण उन अपराधों से मुक्त होने के लिए अपनी युवा कन्या सुकन्या का विवाह च्यवन ऋषि के साथ कर दिया। च्यवन ने भी उसे स्वीकार कर लिया। महाराज शर्यात पर प्रायश्चित से मुक्त हो गए। किंतु सबसे बड़ी बात सुकन्या की है, एक युवती ने एक वृद्ध के साथ अपने पिता की आज्ञा का पालन करते हुए राष्ट्र और समाज की रक्षा के लिए जिस सुकन्या ने पति के रूप में च्यवन ऋषि को स्वीकार कर लिया, निश्चित रूप से उसका चरित्र त्रैकालिक रूप से जब तक सूर्य, चंद्रमा और गंगा यमुना इस धरती पर रहेंगे, तब तक अमर है और रहेगा।
जी, आपने बहुत अच्छी बात की, सुकन्या का चरित्र की बात की। तो विद्यार्थियों से मैं यह भी कहना चाहता हूँ कि हमारे यहाँ ऐसे ऐसे उदाहरण हैं, केवल एक सुकन्या के चरित्र को देख करके हमारी विद्यार्थिनियाँ जो हैं, महिलाएँ हैं, वो सारे इसको अपने जीवन में ग्रहण करें। और जो च्यवन ऋषि के साथ इनका विवाह का जो हुआ, प्रकरण हुआ, जिसके बाद बाद में च्यवन ऋषि भी युवान हो गए थे, कुछ ऐसी क्या चर्चा आगे आई है?
सुकन्या ने न केवल पातिव्रत धर्म का ही परिचय दिया, प्रत्युत वह इतनी बुद्धिमती नारी है कि अश्विनी कुमारों के परिणय प्रस्ताव को रिजेक्ट करते हुए च्यवन से उनके द्वारा दिए गए परिणय प्रस्ताव को अभिमंत्रित किया, जिसे सुनकर च्यवन ने जो परामर्श दिया उसके आधार पर सुकन्या ने अश्विनी कुमारों से कहा कि आप अपूर्ण हैं, आप समृद्धशाली नहीं हैं, फिर च्यवन ऋषि की निंदा क्यों करते हैं? उन अश्विनी कुमारों ने कहा कि हमारे भीतर क्या अपूर्णता है। यह सुनकर सुकन्या ने बहुत ही बुद्धिमत्ता पूर्ण उत्तर देते हुए कहा कि आप हमारे पति च्यवन को यदि युवावस्था प्रदान कर दें तो हम यह तथ्य बता देंगे। और इन अश्विनी कुमारों के परामर्श पर सुकन्या ने च्यवन को मान सरोवर में स्नान के लिए बाध्य किया और च्यवन ऋषि उस तालाब में स्नान करते हुए अश्विनी कुमारों के निर्देशानुसार उन्होंने यह कल्पना की कि मैं युवक हो जाऊं और इसके परिणाम स्वरूप च्यवन ऋषि को युवावस्था प्राप्त हो गई। इससे एक तथ्य निकल करके सामने आता है कि कोई वृद्ध व्यक्ति युवावस्था को कैसे प्राप्त कर लेगा? तो वृद्ध व्यक्ति को भी किसी सरोवर में स्नान करने से, देवताओं की कृपा से और अपनी सुकन्या के की बुद्धिमत्ता के परिणाम स्वरूप अत्यंत वृद्ध भी युवावस्था को प्राप्त कर सकता है। वह कौन सा विज्ञान है, वह कौन सा तथ्य है जिनके सिद्धांत हैं, जिनके सहयोग से एक वृद्ध युवक हो जाता है। यह आज के विज्ञान के लिए अनुसंधान का विषय भी है।
जी, बहुत अच्छी बात आपने प्रोफेसर साहब कही। विद्यार्थियों।